नमस्कार and welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently China ने ऑफिशियली एक स्टर्न वार्निंग सेंड करी है टू द UK Navy. इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि अगर आप हमारी टेरिटरी में एंटर हुए तो हम आप पर हमला भी यहाँ पर कर सकते हैं। इनके स्टेट मीडिया ने ऐसी यहाँ पर लैंग्वेज यूज़ करी है। यहाँ पे आप देखोगे बीबीसी का आर्टिकल है, China warns UK as carrier strike group approaches. ये एक और आर्टिकल है, सब ये यूके के आर्टिकल है। Get out now, China issue serious warning at UK ships, we won't tolerate provocation. Now पहला प्रश्न यहाँ पे आप पूछेंगे, ये स्ट्राइक कैरियर ग्रुप क्या होता है? देखिए यूके की जो डेफिनेशन है स्ट्राइक कैरियर ग्रुप की, ये आपके सामने है। इसमें होता है एक aircraft carrier, Queen Elizabeth aircraft carrier, फिर यहाँ पे होंगे कुछ F thirty five B fighter jets, Merlin helicopter, type forty five destroyer, एक सबमरीन होगी, एक फ्रिगेट होगी, और हो सकता है कि यहाँ पर ये टैंकर भी इस्तेमाल करे। ये सारी वॉरशिप्स और एयरक्राफ्ट जब मिलके चलते हैं तो यूके इसको कहता है कि ये है एक हमारा स्ट्राइक ग्रुप। यूएसए की डेफिनेशन कुछ और है, वो यहाँ पे एक्स्ट्रा यहाँ पर फ्रिगेट्स या फिर डिस्ट्रॉयर्स ऐड कर सकते हैं, लेस कर सकते हैं। हर कंट्री की जो डेफिनेशन है कि ये हमारा स्ट्राइक ग्रुप है, ये आपको डिफरेंट मिलेगी। और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि china की वार्निंग काफ़ी हद तक रशिया की वार्निंग जैसे है जो मिली थी यूके को कुछ समय पहले। आपको याद होगा कि रिसेंटली रशियन मिलिट्री ने बॉम्ब्स गिराए थे near in the Black Sea. Russia ने यहाँ पर यह कहा था कि ब्रिटिश शिप्स हमारी टेरिटरी के बहुत ज़्यादा करीब आ गई थी और इसके रिस्पॉन्स में हमने गिरे थे यहाँ पर वार्निंग बॉम्ब्स। इस पर मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाई है ऑन World Affairs. और वार्निंग बॉम्ब गिरने के बाद रशिया ने कैटेगोरिकली ये कहा कि हम ब्रिटेन की शिप्स को बॉम्ब कर देंगे अगर अगली बार ये हमारे टेरिटोरियल वाटर्स के बहुत ज़्यादा करीब आ जाए। ये कैटेगोरिकली स्टेटमेंट थी बाय the Russian government. अब सेम स्टांस यहाँ पर ले लिया है china ने। ये भी यहाँ पर ये कह रहे हैं कि डोंट टेम्प्ट योर फेट, अगर हमारे टेरिटोरियल वाटर के बहुत ज़्यादा आप करीब आ गए तो हम आप पे एक्शन लेंगे और इंटरनेशनली हम यही बताएंगे कि हम अपनी टेरिटोरियल सॉवरेनिटी को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे। ना यहाँ पे आपका क्वेश्चन आ सकता है कि वेट, अचानक से china इतना अग्रेसिव क्यों हो गया अगेंस्ट यूके? देखो यूके ने पिछले कुछ हफ्तों में काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप्स लिए हैं अगेंस्ट china. UK Navy के पास आज के समय दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, उसमें से एक है एच एम एस क्वीन एलिजाबेथ। इस एयरक्राफ्ट कैरियर का एक स्ट्राइक ग्रुप बना के इन्होंने ये डिसाइड किया कि इसको ये सेंड करेंगे very near the South China Sea, on the edge of the South China Sea. आज के समय आप अगर देखो, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये एशिया का मैप, ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे है south china sea. इसके बिल्कुल एज पर यूके का स्ट्राइक कैरियर ग्रुप यहाँ पे बैठा हुआ है और आने वाले एक से लेकर दो दिन में इनका प्लान ये है कि south china sea के जो डिस्प्यूटेड वाटर्स है, china तो यहाँ पर ये क्लेम करता है कि सारा south china sea बिलोंग करता है इन लोगों को, और उस सब के अलावा china ये भी कहता है कि ये लोग कभी भी फ्रीडम ऑफ नेविगेशन एक्सरसाइज बर्दाश्त नहीं करेंगे, क्योंकि काफ़ी बार यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया ये कंट्रीज क्या करती है कि एक देश का जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है उसके बिल्कुल पास से या काफ़ी बार उसके बीच में अपनी शिप गुजार कर एक पॉइंट रखेगी सामने कि हम फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को प्रमोट करते हैं, हमारी वॉरशिप्स जहां चाहे वहां पर जा सकती है। तो china ने यहाँ पर यह कहा है कि जो रेड लाइन है south china sea की, ये मत क्रॉस कर लेना अपने स्ट्राइक कैरियर ग्रुप के साथ। अगर आपने इसको क्रॉस किया तो हम वार्निंग शॉट पहले फायर करेंगे और उसके बाद हम आप पे अटैक भी कर सकते हैं। ना यहाँ पे आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि यूएस भी तो काफ़ी बार ये करता है, बहुत बार हम सुन चुके हैं कि बिल्कुल ताइवान स्ट्रेट के पास से यूएसए ने अपनी शिप यहाँ पे गुजारी है, तो china उस वक्त यूएसए के अगेंस्ट इतना अग्रेसिव क्यों नहीं होता? देखिए, ये पॉलिसी हम देख रहे हैं आज के समय कि रशिया china दोनों ने अडॉप्ट कर ली है कि यूके को यहाँ पर एक बार को अग्रेसिव वार्निंग दे दो, इन पर वार्निंग शॉट फायर कर दो, मगर यूएस मिलिट्री पर डायरेक्ट ऐसे अटैक अभी के लिए मत करो। ये एक बहुत ही यूनिक पॉलिसी है, इसे आप कह सकते हैं यूके के थ्रू रशिया और china यूएसए को भी एक मैसेज सेंड कर रही है कि हमारी जो टेरिटोरियल वाटर्स हैं, जो एरिया हम क्लेम करते हैं उसके आसपास अगर आपकी शिप आएगी तो इन द फ्यूचर हम आप पर भी वार्निंग शॉट्स फायर कर सकते हैं। और china देखो यूके को लेकर बहुत ज़्यादा गुस्सा इसलिए भी है क्योंकि south china sea में एंटर करने से पहले यूके ने बहुत ही इंपॉर्टेंट पैसेक्स एक्सरसाइज कंडक्ट करी है भारत के साथ। आपको याद होगा कुछ दिन पहले ये न्यूज़ आई थी, ये, ये यूके गवर्नमेंट की वेबसाइट है, UK carrier group start maritime exercise with the Indian navy. ये एक्सरसाइज हुई थी बे ऑफ बंगाल में, तीन दिन लंबी एक्सरसाइज थी और यहाँ पे आप देखोगे ये aircraft carrier, Indian naval ships सबने यहाँ पर मिलकर पार्टिसिपेट किया, काफ़ी बड़े स्केल पर यह युद्धाभ्यास किया गया था। तो china यहाँ पर बिल्कुल प्रॉपरली ऑब्जर्व कर रहा है कि यूके का पैटर्न क्या है। पहले ये आए इंडियन ओशन रीजन में, भारत के साथ युद्धाभ्यास किया, फिर अब ये कह रहे हैं कि सीधा south china sea से गुजरेंगे। तो china ऑब्वियसली यहाँ पर कुछ ना कुछ एक रेटोरिक अपना देगा, वो कहेंगे कि हम ये सब बर्दाश्त करेंगे नहीं। और जो यूके वॉरशिप्स का टूर है ये थ्रेटन करता है china को पॉलिटिकली और मिलिटरीली, एक्चुअली पॉलिटिकली ज़्यादा थ्रेटन करता है मोर देन मिलिटरीली। ना यहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि यूके ये सब कर भी रहा है, अगर china यहाँ पर इतनी अग्रेसिवली इनको वार्निंग दे रहा है तो यूके को यहाँ पर इतना क्या शौक है कि अपना स्ट्राइक कैरियर ग्रुप ये south china sea से गुजारेंगे ही। देखिए यूके ऑब्वियस सी बात है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनर है यूएसए का। यूएसए अगर बार बार अपनी नेवी यहाँ से गुजार रहा है तो वो लोग यूके से भी एक्सपेक्ट करती हैं कि यूके भी यहाँ पर पार्टिसिपेशन करेगा as a very important defence partner of USA. तो इसलिए हम देख रहे हैं कि यूके ये सब कर रहा है, इवन दो रिसेंटली रशिया ने ऑलमोस्ट इनकी नेवी को बॉम्ब कर ही दिया था कुछ हफ्तों पहले। फिर दूसरा एस्पेक्ट यहाँ पर यह भी है कि यूके बहुत हद तक समर्थन करता है ताइवान का। यूएसए की तरह यूके भी नहीं चाहता कि ताइवान पर china का कब्जा हो जाए। और आज के समय में आपको ये बता दूं कि ये पूरा रीजन सिर्फ उस दिन की वेट कर रहा है जब शी जिनपिंग डिसाइड कर दे कि now is the D day, अब टाइम आ चुका है कि एक बहुत बड़ी इन्वेजन स्टार्ट कर दो ताइवान की। ऑलरेडी china ने रिसेंटली डेमोन्स्ट्रेट किए हैं कि इनके पास आज के समय बहुत सारे आईएफवी आ चुके हैं, इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल्स जो एम्फीबियस हैं, जो बोथ लैंड और सी में इस तरीके से यहाँ पर ट्रैवल कर सकते हैं। और इससे पहले आप अगर देखो तो china ने प्रॉपर तरीके से मिलिट्री ड्रिल्स भी कैरी आउट किए हैं, जिसके अंडर इन्होंने प्रैक्टिस किया है कि कैसे ताइवान की ये प्रॉपर इन्वेजन करेंगे। और अब सबसे बड़ा कॉज ऑफ कंसर्न ये है कि जो डेल्टा वेरिएंट है कोविड 19 का, ये china में बहुत तेज़ी से फैल रहा है। इस पर मैंने रिसेंटली एक वीडियो भी अपलोड करी है कि पॉसिबिलिटी है कि अब फाइनली china में एक बहुत बड़ी सर्ज दिखे आपको कोविड 19 केसेस की। तो शी जिनपिंग बहुत ज़्यादा प्रेशर में होंगे, इनको कहीं ना कहीं एक विक्ट्री चाहिए होगी। ये कहीं ना कहीं चाहेंगे कि कुछ अकॉम्प्लिश करें अपनी कंट्री के लिए ताकि वापस लोगों का सपोर्ट ये जीत पाए, कम्युनिस्ट पार्टी का जो सपोर्ट है ये वापस जीत पाए। तो उसके लिए मोस्ट प्रॉब्ली ये ताइवान पर अटैक करेंगे ही। इसलिए यूके ने यहाँ पर यह भी अनाउंस किया है कि इस ट्राई ग्रुप के टूर के बाद भी दो यूके की शिप हमेशा डिप्लॉयड रहेगी near the South China Sea. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि वेरियस एग्जाम्स की आप तैयारी कर सकते हैं Unacademy dot com, simply go to Unacademy dot com. और बाय द वे कल से जो प्राइसेस हैं Unacademy के कोर्सेज के ये बढ़ने वाले हैं। So now is the right time to buy the course. Simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, चूज करो अपने कोर्स ऑफ चॉइस पे। For example if you are preparing for UPSC, click on UPSC CSE, get subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। अगर आप प्लस कोर्स परचेज करना चाहते हैं of 24 months, simply click on 24 months और यहाँ पे कोड डाल दो PD10, क्योंकि इससे लगेगा एक एडिशनल डिस्काउंट और सिर्फ सत्ताईस सौ रुपये पर मंथ में आप यूपीएससी प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी कर पाएंगे। So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.